नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महतपूर्ण जानकरी के साथ दोस्तों प्रकृती ने हमें असिमेत जड़ी बुटियों का खजाना दिया है इसमें से कई जड़ी बुटिया चमतगार गुणों से भरपूर होती है ये जड़ी बुटिया मनुष्य जिवन में आने वाली हर बाता को दूर करती है और अनेक बिमारियों को नश्ट करती है ऐसी ही एक दिव्य चमतकारिक जड़ी बुटि आज में आपको बताने जा रहा हूँ इसका नाम है सीवलिंगी दोस्तों ये जड़ी बुटि इतनी चमतकारिक और दिव्य गुणों से बरपूर होती है कि ये पारद को सिगर बांध देती है इसके अलावा ये स्त्री और पुरुसों की बांजपन की समिश्या को दूर करती है अगर श्त्री और पुरुस दोनों ही इसका प्रयोग करते है तो अवश्या ही बांजपन की समिश्या दूर होती है और संतान प्राप्ती होती है सिवलेंगी की एक बेल होती है लता होती है जो लगबग सारे भारत वर्ष में वर्षारुतु में अपने आप उत्बन होती है इसके पत्रों का आकार करे लेके पत्रों के समान होता है और पांच पंकडी वाले छोटे छोटे सुक्सम पीले रंग के फूल होते है इसके बाद इसे हरी रंग के फल लगते है और पकने के बाद लाल हो जाते है फलों पर सफेद रंग की रेखाय होते है इस फलों को तोडने पर अंदर से चिप चिपा गुद्दा निकलता है और इसमें बीज होते है इसका संस्कृत नाम सीवलंगी, चित्रपला, लंगीनी, बहुपत्रा और सेव मल्लिका है मराटी में कावाडोरी, हिंदी में सीवलंगी और तीलुकु में लिंग डोडा कहते हैं तमिल में एविलेसे पहचानते हैं और गुजराती में सीवलंगी कहते हैं इसका विज्यानिक नाम काया पोनिया लेशिन योसा और अंग्रेजी नाम इंडियन ब्रायोनी है दोस्तों आप इसे किस नाम से जानते हैं ये जरूर बताएं ये स्वाद में कड़वी उष्ण प्रकृतिकी और दुर्गंदी युक्त तथा रसायन है ये अनेक सिध्यों को देने वाली पारत को बांधने वाली और वसीकरण में उपयोग में ली जाती है इसके फल बाजी कारक होते हैं और बल बटाने में इसका उप्योग किया जाता है दोस्तों ये भी जिस सुक्चाने के बाद जलदारी सहीत सीवलिंग के आकार के समान लगती होने के कारण सास्त्रों में इसे सीवलिंगी कहा गया है दोस्तों ये चमतकारिक जड़ी बुटी ऐसी है कि जिन महिलाओं को गर्प नहीं ठेहरता ऐसी श्त्रीयों के लिए ये एक वर्दान है सारे रिपोर्ट नॉर्मल आने के बाद भी जिन स्त्रियों को संतान की प्राप्ति नहीं होती ऐसी स्त्रियों को इस चमतकारिक पेल का एक बार चरूल उपयोग करना चाहिए संतान क्राप्ति की इच्छा रखने वाले स्त्री और पुरुस दोनों को मासिक दर्म के चार दिन बाद एक मास तक लगातार आधा ग्राम सिवलिंगी बीच और एक ग्राम पुत्र जिवक बीच इन दोनों को मिला कर समान मात्रा में मिश्री मिलाए अब इस चुर्ण को सुबह साम एक मास तक लगादार सेवन करें इस प्रयोग से स्त्री अवश्य ही गर्भदारण के योग्य बन जाती है इस प्रयोग से पुरुसों की सुक्रणों की कमी भी दूर होती है और इस संतान प्राप्ति के योग्य बन जाता है इस चमत कारिक ब बच्चिया वाले गाय की दूद के साथ इसका सेवन करना चाहिए। इससे पुत्र प्राप्ति होती है। अगर बच्चडी वाले गाय की दूद के साथ सेवन किया जाए तो पुत्री की प्राप्ति होती है। अगर पुत्र जीवक बीजना मिले तो सिर्फ सीवलिंगी के एक ग्राम बीजों को रोजाना सुबह साम दूद के साथ सिवन कर सकते हैं। इसके अलावा इसके बीज को केले में निकल जाने से भी गर्ब ठहरता है। इसके अलावा भी सीवलिंगी अनेक प्रकार की व्याथी और बीमारियों को दूर करती है। गर्प उतिस्त्रियों को प्रसव का समय निकट होने पर इस चमत कारिक जड़ी बूटी के मूल को पुष्च नक्षत्र में लाकर कमर पर बांधने मात्र से सुख पर्वक प्रसव हो जाता है। प्रसव होने के बाद इसके मूल को हटा देना चाहिए। सिवलिंगी को बीज सहित पंचा को उबाल कर पिने से गर्पासा की सूजन और पेट की सूजन उतर जाती है। इसके अलावा इसके पंचा का रस 5-10 मिली की मात्रा में सरकरा मिला कर रोजा ना गया के दूद के साथ पिने से जवर उतर जाता है। तो दोस्तों ये थी आज की महत्व पूर्ण चानकारे। वीडियो पसंद आने पर लाइक करे, सेर करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई चानकारे के साथ।